Welcome friends, Abhyas online class के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों हम लोग तैयारी कर रहे हैं compitition exam की, जिसमें maths के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Maths के वो क्वेश्चन दोस्तों जिसे देखने से कठिन होता है, लेकिन उसको बताना बनाना दोस्तों बहुत ही सॉल्व होता है। कठिन है करके आप उसे छोड़ देते हो, लेकिन आपको छोड़ना नहीं है दोस्तों, वीडियो पर बने रहिए। मैं शॉर्टेड ट्रिक बताने वाला हूँ दोस्तों, मात्र बीस से पच्चीस सेकंड में आप उसको आसानी से हल कर सकते हो, वो भी बिना कॉपी पेन के। दोस्तों ये इस वीडियो सीरीज़ का बाईसवां नंबर का पार्ट है। अन्य पार्ट देखने के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, साथ ही साथ प्लेलिस्ट पर भी सजो करके रखा है। जब भी मौका मिलता है दोस्तों जरूर देखिए। और मैथमेटिक्स के लिए आपके लिए कौन सा बुक बेस्ट रहेगा उसके लिए भी मैंने डिस्क्रिप्शन में उसका लिस्ट दे रखा है, उसको जरूर चेकआउट कीजिए। चलिए देख लेते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है दोस्तों, दो संख्याएं जिनका योगफल चौरासी है वे निम्नलिखित में से किस अनुपात में नहीं हो सकता। तो हमारे पास दो संख्याएं हैं दोस्तों, जो होगी वो होगी, उनका योगफल जो है वो कितने के बराबर है, चौरासी के बराबर है। वे निम्नलिखित में से किस अनुपात में नहीं हो सकता है, हमको ये बताना है। तो चलिए हम लोग इसको करेंगे दोस्तों सॉल्व। किस तरीके से करेंगे, गो टू ऑप्शन मेथड का यूज़ करके हम लोग क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। तब गो टू ऑप्शन मेथड का यूज़ करने के लिए सबसे पहले हम लोग ले लेते हैं पहला ऑप्शन, जिसमें दिया हुआ है पाँच अनुपात सात। अगर हम इसके कुल अनुपात की बात करें दोस्तों तो पाँच और सात हमारे पास क्या होता है, पहले अनुपात को जोड़ लेते हैं तो ये हो जाएगा दोस्तों बारह। ये हो जाएगा दोस्तों कितने बार में जाएगा, अब बारह बार में। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, हमारे पास चौरासी दिया हुआ है और हमारे पास कुल अनुपात कितना आ रहा है, बारह आ रहा है। तो चौरासी को हम लोग क्या करेंगे, बारह से भाग देंगे तो कितने बार में जाता है। अगर पूर्णतः विभाग तो होगा दोस्तों तो ये रेशियो हमारे पास जो दिया है वो क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए देख लेते हैं, बारह एकम बारह, बारह सत्ते क्या हो जाएगा, चौरासी हो जाएगा। ठीक है, तो क्या हो जाएगा, बारह सत्ते चौरासी, अर्थात हमारे पास क्या है, एक रेशियो बराबर कितना आया दोस्तों, सात आया है। तो हमारे पास पाँच बराबर कितना हो जाएगा, पाँच सत्ते हो जाएगा पैंतीस, अनुपात क्या हो जाएगा और साथ ही साथ ही हो जाएगा उनचास। अगर हम इन दोनों को जोड़ते हैं दोस्तों तो हमें कितना मिल रहा है, चौरासी मिल जाएगा। ठीक है, नौ चार नौ और पाँच चौदह हो गया, चौदह का चार हासिल आया एक हो जाएगा और चार चार क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। इस तरीके से दोस्तों चौरासी आ रहा है। मतलब पहला ऑप्शन जो है दोस्तों वो क्या है, दोनों अनुपात में दिया हुआ है। पहला ऑप्शन चूंकि हमको ये बताना है कि कौन सा अनुपात में नहीं पूछा गया है, ठीक है ना, तो पहला ऑप्शन तो हमारा अनुपात में है। अब देख लेते हैं दूसरा अनुपात। तो दूसरा अनुपात दोस्तों हमारे पास दिया हुआ है तेरह अनुपात अठारह। अब इन दोनों को फिर से जोड़ लेते हैं दोस्तों, तेरह अनुपात अठारह को। तो तेरह अनुपात अठारह को जब हम लोग जोड़ेंगे दोस्तों तो वो किस अनुपात में मिल रहा है दोस्तों, इन सभी का जो अनुपात है वो इक्कीस के बराबर है। तो अब क्या कर लेते हैं, इक्कीस को हम लोग क्या कर लेते हैं दोस्तों, हम लोग भाग देंगे चौरासी से। ठीक है, मतलब एट्टी फोर अपॉन क्या करेंगे ट्वेंटी वन। तो कितने बार में चले जाएगा दोस्तों, इक्कीस चौके क्या होता है चौरासी, तो चार बार में चले गया। ठीक है, तो चार चार बार में गया तो दोस्तों तो यह क्या हो जाएगा, तेरह चौक जितना आएगा, उसके बाद आठ चौक हो जाएगा, वो इन दोनों का जो योग है वो कितने के बराबर आएगा दोस्तों, चौरासी के बराबर आ जाएगा। ठीक है, मतलब ये क्या हो रहा है, पूरी तरीके से भाग जा रहा है, मतलब इसको भाग देने की गुणा करके संख्या निकालने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, हमको सिर्फ और सिर्फ रेशियो ही निकालना है। ठीक है, चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो ऑप्शन है उसको। तो इसमें दिया हुआ दोस्तों एक अनुपात तीन, इन दोनों को जोड़ लेते हैं तो और कुल अनुपात कितना आ रहा है, चार आ रहा है, और चौरासी को हम लोग भाग देंगे दोस्तों चार से, तो क्या हो जाएगा, चार दूनी हो जाएगा आठ और चार एकम चार, तो इक्कीस बार में गया। तो दोस्तों इसमें भी पूर्ण भाग जा रहा है, अर्थात ये क्या होगा, जो सी ऑप्शन जो दिया हुआ है हमारे पास ये भी जो है अनुपात में है। लेकिन हमको ऑप्शन में क्या पूछा गया है दोस्तों, प्रश्न में ये पूछा गया कि अनुपात नहीं है, तो हमारे पास जब पहला आंसर नहीं है, दूसरा आंसर नहीं है, तीसरा आंसर नहीं है, तो बचा दोस्तों जो चौथा आंसर, वही क्या होगा, इसका सही आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ इस तरीके का प्रश्न जब भी पूछा जाएगा दोस्तों तो आप जो है आसानी से इसी तरीके से सॉल्व कीजिएगा। प्रश्न थोड़ा घुमाने के तरीके से पूछा गया है लेकिन है सरल। चलिए देख लेते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत ही सरल है। प्रश्न दिया हुआ है, एक चुनाव में दो मात्र दो उम्मीदवार थे, जिसमें से जीतने वाला उम्मीदवार चौवन प्रतिशत मत प्राप्त किया और वह 640 मतों से जीत गया। वह चुनाव में कुल कितने मत पड़े थे? तो उस चुनाव में कुल कितने मत पड़े थे हमको ये बताना है। अर्थात दोस्तों उसकी जो मतदाता वोट की जो पड़ा है कितना प्रतिशत, अर्थात जो वोटिंग हुआ है सौ प्रतिशत वोटिंग, वो कितने संख्या के बराबर है, हमको ये निकालना है। ठीक है, तो चलिए हमारे पास देख लेते हैं। हमारे पास दो मतदाता जो है दोस्तों, दो प्रतिभागी हैं जो क्या है उस चुनाव में उम्मीदवार हैं जो खड़े हुए हैं। तो एक को मिल रहा है दोस्तों चौवन प्रतिशत मिल रहा है, कितना मिल रहा है, चौवन प्रतिशत। तो दूसरे को कितना मिला होगा दोस्तों, तो हमारे पास कुल उम्मीदवार कितने हैं, सौ प्रतिशत है, तो सौ प्रतिशत में से चौवन एक को मिल गया है, तो दूसरे को कितना मिलेगा दोस्तों, दूसरे को मिलेगा फोर्टी सिक्स परसेंट मिलेगा, तभी तो सौ परसेंट होगा ना। तो छियालीस और चौवन जब हम जोड़ेंगे तो कितना आएगा, सौ आएगा। अर्थात और देखो अब इन दोनों के बीच का डिस्टेंस देख लेते हैं, छियालीस है और हमारे पास क्या है दोस्तों, चौवन है, तो इन दोनों का डिस्टेंस देखेंगे तो दोस्तों कितने प्रतिशत का है, आठ प्रतिशत का अंतर हम लोग को देखने को मिल रहा है। ठीक है, कितने प्रतिशत का, तो दोस्तों कितने प्रतिशत का अंतर देखने को मिल रहा है हमें, आठ प्रतिशत का। और यही आठ प्रतिशत कितने के बराबर है, ये है दोस्तों 640 मतों के बराबर है। ठीक है, तो हमारे पास आठ प्रतिशत बराबर कितना है, 640 है, तो एक प्रतिशत में कितना आएगा दोस्तों, एक सौ एक प्रतिशत में निकालने के लिए क्या करेंगे, चार सौ छः सौ चालीस है, सॉरी छः सौ चालीस है, उसको क्या कर देंगे हम लोग, इसको आठ से भाग दे देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, एक प्रतिशत का मान निकल जाएगा। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, आठ ही आठ ही क्या हो जाएगा, चौंसठ हो जाएगा, आठ शून्य शून्य, अर्थात एक प्रतिशत जो है दोस्तों कितने प्रति कितने संख्या कितने मत के बराबर है, एक प्रतिशत जो है हमारे अस्सी जो है मत के बराबर है। और हमको क्या पूछा गया है दोस्तों, कुल चुनाव में मत पड़े थे उसको बताना है। तो कुल कितने मत पड़े थे दोस्तों, तो हंड्रेड परसेंट मत पड़ा था, चूँकि एक प्रतिशत बराबर है हमारे पास कितना अस्सी, तो सौ प्रतिशत बराबर कितना हो जाएगा दोस्तों, सौ का गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा, दो जीरो और बढ़ जाएगा, अर्थात आठ हज़ार क्या होंगे उस मतदान जो चुनाव हुआ था उसमें कुल मतदाताओं की संख्या जिन्होंने वोट दी थी उनकी संख्या कितनी है, आठ हज़ार हो जाएगी। और आठ हज़ार आपको कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, सी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरीके का प्रश्न जब भी पूछा जाएगा आप आसानी से इसको निकाल लीजिएगा। इसी तरीके से प्रश्न और भी दूसरे तरीके से घुमा सकता है। तो इसी चुनाव से संबंधित और भी क्वेश्चन बनेगा दोस्तों, उसको हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल आता है दोस्तों उसको भी ऑन कर लें, ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप लगातार वॉच कर सकते हो बिना किसी रुकावट के। तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, आयु से संबंधित प्रश्न है। प्रश्न है दोस्तों, तीन वर्ष पहले पाँच सदस्यों वाले एक परिवार की औसत आयु सत्रह वर्ष है थी। एक शिशु का जन्म होने के पश्चात आज औसत आयु वही है, शिशु की वर्तमान आयु हमको निकालनी है, ठीक है। तो देखिए जब क्या हुआ था, तीन वर्ष पहले सदस्यों की संख्या कितनी थी, पाँच सदस्य थी, और उसकी औसत आयु कितनी थी दोस्तों, सत्रह वर्ष थी। और अब क्या बोला जा रहा है कि अब जो है तीन वर्ष जब गुजर चुका है अर्थात वर्तमान में, और उस समय क्या हो रहा है, एक शिशु भी आ गया है, और उस समय जो औसत आयु है वो दोस्तों उतने का ही उतना है। तो हम लोग क्या क्या करना है, हमको निकालना है दोस्तों उस समय की जो औसत आयु का योग था उसको, ठीक है। तो उस समय की औसत आयु का जो योग है उसको कैसे निकालेंगे, कुल सदस्यों की संख्या कितनी है, पाँच है, और उनकी औसत आयु कितना है तो सत्रह है। तो इन दोनों को क्या करेंगे, गुणा करेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, सत्रह पंचे क्या हो जाएगा, पचासी। तो ये हो जाएगा दोस्तों उस समय हो जाएगा पचासी वर्ष कुल हो जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, जब पचासी तो हो गया, लेकिन पाँच सदस्य हैं उनका जो है दोस्तों तीन वर्ष पश्चात क्या हो जाएगा, पाँचों सदस्य मिलकर के प्रत्येक का तीन तीन वर्ष बढ़ेगा, तो दोस्तों कुल कितने वर्ष बढ़ जाएगा, ये बढ़ जाएगा दोस्तों पंद्रह। पाँच या कितना होता है, पंद्रह वर्ष क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। अर्थात पचासी में हम लोग पंद्रह जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, तो ये हो जाएगा सौ वर्ष हो जाएगा। वर्तमान में कितना हो जाएगा दोस्तों, सौ वर्ष हो जाएगा। लेकिन हमारे पास क्या है, एक शिशु पहले से ही दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है दोस्तों, एक शिशु कितना है, एक्स्ट्रा आ गया है। अब वो कितने वर्ष का है हमको निकालना है। अब सदस्यों की संख्या कित-, कुल कितनी हो गई दोस्तों, तो सदस्यों की संख्या हो गई हमारे पास छः सदस्य हो गए, और औसत तो हमारे पास बोल रहा है कि वैसा का वैसा ही है, तो हम लोग क्या करेंगे, फिर से उसको सत्रह से गुणा कर देंगे। तो दोस्तों जब हम लोग क्या करेंगे, इसको सत्रह से जब गुणा करेंगे दोस्तों किसको, छः को, तो हमारे पास आ जाएगा, इन दोनों का गुणनफल आ जाएगा एक सौ दो। सत्रह छः का क्या होता है, एक सौ दो। अब देखो पहले हमारे पास कितना था दोस्तों, औसत जो था वो कितना होता, जो था सौ था, जब क्या हुआ और वो कितना हो गया एक सौ दो। अर्थात जब बच्चा शामिल हुआ तो उसकी औसत जो है दोस्तों सत्रह ही थी, लेकिन जो उसकी योग है वो कितना हो गया एक सौ दो हो गया, ठीक है। लेकिन कितना था, सौ था, अब कितना हो गया एक सौ दो हो गया। जब उसमें बच्चा शामिल हुआ तब, ठीक है, तब क्या हुआ एक सौ दो हो गया। तो अर्थात सौ में से एक सौ दो क्या कर देंगे, एक सौ दो में से सौ घटा देंगे तो हमारे पास कितना बचेगा दोस्तों, दो बचेगा। और यही दो जो है उस शिशु की वर्तमान आयु है। तो दो वर्ष आपको कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, ए ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरीके के प्रश्न जब भी पूछा जाएगा आप आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हो। चलिए एक बार मैं इसको फिर से समझा देता हूँ। देखिए हम लोग को क्या कर रहा है इसमें पूछ बोल रहा है कि तीन वर्ष पहले बोल रहा है ना, तो तीन वर्ष पहले है दोस्तों कुल सदस्यों की संख्या पाँच है, तो पाँच का और औसत आयु बोल रहा है सत्रह, तो पाँच गुणा सत्रह कर दिए तो हो गया है दोस्तों ये पचासी हो गया, ठीक है। लेकिन तीन वर्ष बीत चुका है ना, तो अब क्या हो जाएगा, पाँच या पंद्रह वर्ष हो जाएगा, और उस समय दोस्तों सत्रह है, है ना, तो पचासी वर्ष तो कुल योग था। तो जब समय बीता तीन तीन क्या हो जाएगा, पंद्रह वर्ष सभी में जुड़ जाएगा, मतलब तीन तीन वर्ष सब में जुड़ेगा तो कुल कितना वर्ष बढ़ जाएगा, पंद्रह वर्ष बढ़ जाएगा। और तो पचासी में पंद्रह जोड़े तो कितना वर्ष हो गया, सौ वर्ष हो गया, ठीक है। अब देखो अब सत्रह वर्ष है और साथ ही साथ देखो छः वर्ष जो देखो जो औसत आयु थी सत्रह वर्ष थी। अब उसके पश्चात देखो सूची एक शिशु जब शामिल हो गया तो पाँच सदस्य थे, उसमें से कितना हो गया, छः हो गया। तो उस समय औसत आयु क्या हो गया था, सत्रह है, तो छः गुणा सत्रह करेंगे तो एक सौ दो आएगा। चूँकि हमारे पास जो है दोस्तों जब पाँच सदस्य हैं उनकी जो औसत आयु का योग जो है दोस्तों वो सौ है, और जब छठवां बच्चा जो आ रहा है है ना, तो वो उन सब की आयु का योग एक सौ दो है, तो बढ़ा कितना, दो वर्ष बढ़ा, तो ये दो वर्ष क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरीके का प्रश्न जब भी पूछा जाएगा आप आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हो। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट दोस्तों आपको जल्दीबाजी में आप इसको जो है गलती कर देते हो, तो क्वेश्चन को समझिए और आसानी से सॉल्व कीजिए। देखो प्रश्न दिया हुआ है, यदि कोई वस्तु तीन सौ नब्बे रुपये में बेचने पर दुकानदार को बीस रुपये का लाभ होता है, सॉरी बीस प्रतिशत का लाभ होता है, तो उसकी जो है लागत क्या होगी। अर्थात हमको क्या निकालना है, क्रय मूल्य निकालना है दोस्तों। अब क्रय मूल्य कैसे निकालोगे, जैसे हमारे पास यहाँ पास दिया है कि दुकानदार वाला उसको कितने में बेचता है, तीन सौ नब्बे रुपये में बेचता है, तब उसको कितने का लाभ हो रहा है दोस्तों, बीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है। अर्थात ये जो तीन सौ नब्बे हमारे पास जो है दोस्तों ये कितने के बराबर है, एक सौ बीस प्रतिशत के बराबर है। तो यहाँ पर इक्वेशन जो हम लोग कैसे जमाएंगे दोस्तों, एक्स प्रतिशत सॉरी एक्स का एक्स प्रति सॉरी एक्स का जो है दोस्तों एक सौ बीस प्रतिशत जो है वो कितने के बराबर है, वो है तीन सौ नब्बे के बराबर है। एक्स का एक सौ बीस प्रतिशत तीन सौ नब्बे के बराबर है। तो चलिए निकाल लेते हैं, एक्स का एक्स हो गया, का का मतलब होता है गुणा, और एक सौ बीस का हो जाएगा एक सौ बीस प्रतिशत का हो जाएगा बट्टे सौ हो जाएगा, और बराबर क्या हो जाएगा तीन सौ नब्बे। ठीक है, अब देखो सौ को मैं इधर ले जा रहा हूँ तो दोस्तों ये क्या हो जाएगा, गुणा में हो जाएगा। ठीक है, और एक सौ बीस जो है दोस्तों जब नीचे इधर लाऊंगा तो ये किस में हो जाएगा, एक सौ बट्टे में आ जाएगा। ठीक है, ये जीरो से ये जीरो कट गया, और साथ ही साथ दोस्तों अब देख लेते हैं क्या आएगा इसमें। अब देखो दो है, ये कट रहा है, कितने से कट रहा है दोस्तों, तीन से कट रहा है, तीन चौक हो जाएगा बारह, और ये हो जाएगा तीन एकम तीन, और ये हो जाएगा तीन तिया नौ, और ये हो जाएगा तीन शून्य शून्य। फिर दो से कट रहा है दोस्तों तो क्या हो जाएगा, दो दूनी हो जाएगा चार, और दो पंचे क्या हो जाएगा दस। फिर ऊपर वाला एक सौ तीस जो है फिर से कटेगा तो ये क्या हो जाएगा, दो छः का बारह हो जाएगा, और कितना बचा दोस्तों, एक बचा, दो पंचे दस। ऊपर में क्या बचा, पैंसठ गुणा पाँच। चूँकि हम लोग जानते हैं दोस्तों पैंसठ गुणा जब पैंसठ का जब हम लोग पहाड़ गुणा करेंगे दोस्तों आ, कितने बार करेंगे, पाँच बार, तो पाँच में क्या हो जाएगा, इकाई इकाई देख लेते हैं हम, पाँच हम पच्चीस, हासिल आया दो, और छः पंचे तीस, तीस और दो कितना हो जाएगा हमारे पास बत्तीस हो जाएगा। तो हमारे पास कितना आया दोस्तों तीन सौ पच्चीस, तीन सौ पच्चीस जो है उसका क्रय मूल्य होगा जिसमें उसमें क्या किया है, खरीदा है, अर्थात तीन सौ पच्चीस रुपये उसका क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा। और तीन सौ पच्चीस हमको कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, बी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरह के प्रश्न जब भी पूछा जाएगा तो आपको घबराना नहीं है, ये तो क्वेश्चन सरल था, आप इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हो। लेकिन क्वेश्चन सरल है करके आपको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है, नहीं तो जल्दबाजी के चक्कर में आपका आंसर गलत भी आ सकता है। ठीक है, तो क्वेश्चन ध्यानपूर्वक पढ़िए, समझिए और धैर्यपूर्वक जरूर सॉल्व कीजिए। चलिए तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो जरूर लाइक कीजिए दोस्तों। और मेरा जो नेक्स्ट पार्ट है, अगर आपने जो है दोस्तों पिछला पार्ट जो पार्ट नंबर ट्वेंटी वन है जिसमें मैंने इस तरीके के क्वेश्चन बताया था, अगर आपने नहीं देखा है तो मैंने उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है और साथ ही साथ उस प्लेलिस्ट पर भी उसको सजो करके रखा है। जब भी मौका मिलता है दोस्तों उसको ज़रूर देखिए। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आता है उसको भी ऑन कर लें ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप लगातार वॉच कर सकते हो बिना किसी रुकावट के। मैथमेटिक्स के लिए आपके लिए कौन सा बुक बेस्ट रहेगा उसके लिए मैंने नीचे लिस्ट दे रखा है, वहाँ पर से उसको जरूर चेकआउट कीजिए। चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ नए ट्रिक के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।